अभी दोस्तों नमस्कार। तो आज का चैप्टर रहेगा escape के बारे में पढ़ेंगे। निकास जो होता है फायर में अच्छा टॉपिक है और हरियाणा फायर सर्विस की जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, जो भी हमारे साथी इसकी प्रिपरेशन में लगे हुए हैं, उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। बाकी अन्य जो भी कोई भी सेक्टर में वैकेंसी हो फायर डिपार्टमेंट की, उसमें अगर बात करें सिलेबस की तो लगभग कंटेंट यही रहता है, तीस से पैंतीस के समथिंग ये चैप्टर है और उन्हीं चैप्टरों का हम बार बार अपने यूट्यूब के माध्यम से आपको उन्हीं चैनलों को अध्ययन करवाते हैं, उन्हीं चैनलों पर बार बार उन्हीं जो आपके टॉपिक है उनके बारे में अध्ययन करवाते हैं। तो साथियों ये escape जो आपका चैप्टर है ये लगता है हरियाणा फायर सर्विस में जो अभी सिलेबस आ रखा है, जो वैकेंसी अपडेट में चल रही है ड्राइवर कम पंप ऑपरेटर की अच्छे इसमें पोस्ट है, उसकी अपन प्रिपरेशन कर रहे हैं। शानदार तैयारी, गजब की तैयारी SMG fire and safety institute Sikar के प्लेटफॉर्म पे गजब का आपको कंटेंट दिया जाएगा, देखते रहिएगा। ये वीडियो केवल और केवल आपको दिखाने के लिए नहीं बनाया गया है, समझना है आपको, वो चीजें हम प्रोवाइड करवाएंगे जिसकी आपको जरूरत है। देखिएगा इसका चैप्टर का नाम है escape यानी निकास। ये निकास होता क्या है, इसमें अपने को समझने वाली बातें क्या होती है। सीधी सी बात है कि सर जब भी कहीं फायर होती है तो अपने को बाहर निकलना होता है, कहां से? बिल्डिंग से, सीधी सी बात है। और बिल्डिंग से अगर बाहर निकलना है तो escape यानी निकास द्वार के बारे में अपने को पता होना चाहिए। ये escape क्या होता है, इसमें किस प्रकार से अपने को एक फायर फाइटर होने का जो अनुभव है उसको समझना है कि ये escape क्या चीज होती है, तो उसी के बारे में अपना अध्ययन करेंगे। शानदार टॉपिक है। जितनी भी बिल्डिंगें होती है बाहर निकलने का माध्यम क्या होता है, किस प्रकार से लोगों को बचाया जा सकता है, समय समय पर जो ड्रिल दी जाती है, अभ्यास एग्जिट ड्रिल हो गई, जो फायर ड्रिल दिया जाती है बिल्डिंगों में तो वो कैसी दी जाती है, एनबीसी क्या होता है, बिल्डिंग कोड क्या होता है, वो सारी चीजें अपन पढ़ेंगे। escape यानी निकासी, किसी भी स्थान बहुमंजिली इमारत से, मैं साथ साथ में आपको साथ में रिटर्न में आपको इसलिए दे रहा हूं ताकि आप नोट्स बना सको। और यही वीडियो मैं डाल रहा हूं ऐप में। ऐप में बहुत सारे कैंडिडेट मेरे से जुड़े हुए हैं और वो सीधा यही बोलते हैं कि सर आपका जो समझाने का तरीका है, आपका जो कंसेप्ट है कंप्लीटली हमें समझ में आ रहा है और साथ में नोट्स बनाने में कोई भी दिक्कतें नहीं आ रही। अगर आपको ये सेम टू सेम पीडीएफ चाहिए, टेलीग्राम चैनल है इसी यूट्यूब चैनल के नाम से SMG fire and safety institute, उस टेलीग्राम चैनल पे जो भी वीडियो रहता है वो आपको तुरंत मिलेगा। दूसरा, जो भी वीडियो में मैं नोट्स वगैरह रेडी करके आपको पीपीटी बना करके पढ़ा रहा हूँ, ये भी कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाया जाएगा ताकि समझने में दिक्कत ना हो और डाउनलोड भी हो जाएगा। वहां उपस्थित लोगों एवं जीवों को सुरक्षित बाहर निकालना एक फायर फाइटर का कर्तव्य होता है। किसी भी स्थान हो, चाहे वो बहुमंजिल इमारत हो, बिल्डिंग हो, उसमें से अगर आग लग जाए तो एक फायर फाइटर का कर्तव्य यही होता है कि उस बिल्डिंग से उन लोगों को बाहर निकालना, सुरक्षित स्थान पर लेकर के जाना।
अग्निशमन स्थल से व्यक्ति को एवं स्थान को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए, सामान को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए अनेक प्रकार के साधनों का प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे से दिन अपने जो चीजें मैं लेकर के आता हूं वो इसलिए लेकर के आता हूं ताकि आपको समझने में दिक्कत न आए। बहुमंजिला इमारतों और इमारतों में आग लगने के कारण उनसे लोगों को विशेष साधनों द्वारा ही बचाया जा सकता है। उस आग से उन लोगों को फायर के जो इक्विपमेंट है, ऐसे टेक्निकल जो इक्विपमेंट बने हुए हैं उनके द्वारा उन लोगों को बचाया जा सकता है। इसके लिए विभिन्न प्रकार के साधनों का जो जरूरत पड़ती है, लेडर हो गया, लिफ्ट हो गई, रस्सी हो गई, एक्सलेटर हो गया, तो इन सारे माध्यमों का उपयोग किया जाता है। और यह सीढ़ियां भी कई प्रकार की होती है जो फायर सर्विस में प्रयोग में ली जाती है, उनका उपयोग जरूरत के अनुसार किया जाता है। बहुमंजिली इमारतों और जंगलों में आग लगने के बाद यदि विभिन्न तकनीकों का उपयोग कर बचाव कार्य किया जा सकता है, यानी जंगलों की या बहुमंजिली इमारत बिल्डिंगों में जो आग लगती है उनको बचाव के लिए जो लोग हैं, सामान है, उनको बाहर निकालने के लिए अनेक प्रकार के इक्विपमेंटों का प्रयोग किया जाता है। और उन्हीं के बारे में पढ़ेंगे कि escape क्या चीज होती है। सारी बातें अपन बाकायदा आपको डायग्राम दिख रहा होगा, देखते ही समझ में आ गया कि बिल्डिंग से बाहर निकलने के लिए एक लेडर का एक प्लेटफॉर्म बना हुआ है और इसी को अपन बोलेंगे escape, यानी बाहर निकलने का रास्ता, निकास जो होता है उसके बारे में पढ़ेंगे। नेशनल बिल्डिंग कोड क्या होती है? एनबीसी, जिसकी शॉर्ट फॉर्म होती है एनबीसी। एन का मतलब नेशनल, बी का मतलब बिल्डिंग और सी का मतलब कोड। एक कोड है और इसी कोड के आधारित, उसी कोड के आधार पे कंप्लीट बिल्डिंगों का निर्माण होता है। उसमें सारे सेफ्टी के जो फायर के फीचर्स है वो देखे जाते हैं, तब जाकर के एक बिल्डिंग को, बहुमंजिली इमारत को एनओसी मिलती है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होता है जो फायर डिपार्टमेंट के द्वारा उस बिल्डिंग को प्रोवाइड करवाया जाता है। एनबीसी नेशनल बिल्डिंग कोड एक बिल्डिंग कोड है जो देश भर में भवन निर्माण गतिविधियों को रेगुलेट करने के दिशा निर्देश प्रदान करता है। सीधी सी बात है, एनबीसी एक बिल्डिंग कोड है जो जितने भी बिल्डिंग्स है उनको एक सही तरीके से सुचारू रूप से बनाए रखने के लिए सेफ्टी फीचर्स को उनको जो जितने भी सेफ्टी फीचर्स है उसके बारे में बताने के लिए कोड बना हुआ है, जो सारी चीज उसे रूल एंड रेगुलेशन पे बनती है। यानी बिल्डिंग तभी बनेगी जब एनबीसी की जो कोड है उसके आधार पे आधार पे बिल्डिंग का निर्माण होता है। फायर एग्जिट ड्रिल क्या होती है? अच्छे टॉपिक है, इसलिए बार बार पहले स्टार्ट करने से पहले बेसिक एनबीसी के बारे में पढ़ लिया कि टॉपिक में अगर बात आ जाए एनबीसी क्या चीज होती है तो नेशनल बिल्डिंग कोड होता है, उसी के आधार पे फायर के जो सिस्टम होता है, फायर के जो फीचर्स होते हैं वो एड होते हैं। Fire exit, emergency fire exit drill. Fire exit क्या होता है? आग लगने पर जिस द्वार से बाहर निकला जाता है वही होता है फायर एग्जिट। और ड्रिल की बात करें वो होता है अभ्यास की। सर जब आग लगती है तो आग लगने से पहले अपन अभ्यास करें कि अगर इस बिल्डिंग में, फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल ले लिया कि ये एक हॉस्पिटल है और हॉस्पिटल में आग लगने से पहले अभ्यास करना कि अगर आग लग जाए तो उन लोगों को किस प्रकार से अपन सीढ़ियों द्वारा या किसी भी माध्यम द्वारा सुरक्षित स्थान पर कैसे ले जाएंगे, निकास उनका कैसे करेंगे, तो वो होता है फायर एग्जिट ड्रिल। समझ गए?
यह अग्नि सुरक्षा हेतु एक बचाव अभ्यास प्रक्रिया है। इसमें आग लगने की दिशा में इमारतों को खाली करने का अभ्यास से करवाया जाता है। और यही बात हमने बोली है, साथ साथ में नोट कर लीजिएगा ताकि आपका नोट्स आपका क्लियरली टॉपिक पूरा कंप्लीट होता जाए। आगे चलिए, अभी बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ escape रूट से। जितने भी क्लासिफिकेशन यानी निकास द्वार के जो बाहर यानी एक किसी भी बिल्डिंग में आग लगने पर बाहर निकलने के जो निकास होते हैं उनके भी प्रकार होते हैं, किन कितने वर्गों में बांटा गया है वो अपन पढ़ेंगे। कई भागों में वर्गीकृत किया गया है बाहर निकलने के लिए कौन कौन से अपने इक्विपमेंट का, कौन कौन से माध्यमों का, साधनों का प्रयोग करेंगे, वही होता है निकास का वर्गीकरण। तो इसमें अलग अलग प्रकार के होता है। एक तो होता है रस्से के द्वारा, रोप के द्वारा बाहर निकलना, एक होता है सर्पिलाकार लेडर के द्वारा बाहर निकलना, एक होता है एक्सीलेटर के द्वारा बाहर निकलना, एक होता है लिफ्ट के द्वारा बाहर निकलना। लिफ्ट का क्या माध्यम होता है, निकास द्वार किस प्रकार से लिफ्ट से प्रयोग करते हैं, लिफ्ट का प्रयोग क्या होता है, और पोर्टेबल लेडर। पांच पॉइंट है, पांचों पॉइंट ही शानदार है, सही तरीके से अपने को पढ़ना है और याद करना है। एक एक के बारे में बताऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं कि सर निकास में, escape में रस्से का क्या काम होता है, साथ साथ में डायग्राम और बड़े गजब के तरीके से। और यही कंटेंट जो कंटेंट मेरा दिया गया है यूट्यूब के द्वारा मैं आपको पढ़ा रहा हूं और यही कंटेंट आपको मिलेगा साथियों मेरे अपने ऐप पे SMG fire and safety institute download कर लीजिए। अच्छा कंटेंट है, आप किसी भी वैकेंसी की तैयारी कर रहे हो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सारा content update to update, vacancy आए तब मैं नहीं डालता, वैकेंसी ना आए तब भी मैं डालता हूं। समझ रहे हो ना क्या बोल रहा हूं? यानी अगर अपनी कोई वैकेंसी चल रही है किसी भी फायर सर्विस की कहीं भी किसी भी स्टेट में, तब तो इससे संबंधित आपको वीडियो देनी ही देनी है। अगर नहीं चल रही तो भी मैं प्राइवेट कंपनियों से संबंधित कोई ना कोई नॉलेज आपको मैं चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाता रहता हूं। तभी कहता हूं बार बार की सब्सक्राइब कर लेना ताकि अपन अच्छे जुड़ सके, भविष्य में अपन आने वाली वैकेंसियों का अपडेट तुरंत ले सके। सबसे पहले रस्सा का यानी जो रस्सा होता है उसके द्वारा किस प्रकार से निकास किया जाता है जब कोई भी अपने पास में माध्यम नहीं रहता। एक बहुमंजिली इमारत में जब आग लग जाती है और अपने को उस बहुमंजिली इमारत से बाहर निकलना है तो ऊपर वाली मंजिल से जाकर के नीचे की जो लेडर है वो काम में लेने योग्य नहीं है। इस तरह लेडर जो होती है पोर्टेबल लेडर का अपन यूज नहीं कर सकते और एक्सीलेटर का प्रयोग अपन नहीं कर सकते, लिफ्ट का प्रयोग तो वैसे ही आग लगने के द्वारा नहीं किया जाता। तो अपन एक माध्यम होता है निकास, रस्से को किसी मजबूत वस्तु से बांध करके मजबूत एक ऐसी जगह बांध दिया जाता है। उसके बाद में उस रस्से को खिड़की या जंगलों के द्वारा नीचे डाल दिया जाता है और आसानी से जिस व्यक्ति को बाहर निकालना है, जिस व्यक्ति को सामान या कुछ भी अगर निकास अपने को बाहर करना है, बाहर निकलना है उस डेंजरस एरिया से, तो अपन रस्से के द्वारा क्या कर सकते हैं, निकास आसानी से कर सकते हैं। बहुमंजिले भवनों में जब आग लगती है तब सभी दरवाजे, लिफ्ट, लेडर यानी आने वाने का जो रास्ता होता है वो क्या हो जाता है, बंद हो जाता है। इस स्थिति में रस्सी द्वारा खिड़की से बाहर निकला जा सकता है। ये डायग्राम आपको दिख रहा है ना, एक रस्सी एक मजबूत जगह बंधी हुई है और कुछ एक बिल्डिंग बिल्डिंगों में ये एक सेफ्टी फीचर्स के रिगार्डिंग एक इक्विपमेंट भी इंस्टॉल किया जाता है कि एक रस्से को बाकायदा रखा जाता है ताकि इमरजेंसी के टाइम उस रस्से को खिड़कियों द्वारा बाहर निकाल करके आसानी से नीचे उतरा जा सके। पहले ही एक मजबूत चीजों से एक लोहे के मजबूत कुंटे से बंधा हुआ होता है ये रस्सा, ठीक है ना, और कहीं नहीं होता तो उस रस्से को अपन क्या कर सकते हैं, कहीं बांध करके नीचे उतर सकते हैं। रोप की सहायता से बाहर निकलने के लिए रोप को किसी मजबूत जगह पर बांध दिया जाता है और खिड़की को खोलकर या शीशे को तोड़कर रस्से के दूसरे सिरे को नीचे जमीन पर गिरा देते हैं, फेंक दिया जाता है। इसके पश्चात रस्से को धीरे धीरे पकड़कर नीचे उतरा जाता है। ये होता है escape में पहला इसका वर्गीकरण में रस्से का प्रयोग करना, रस्से के द्वारा कैसे निकास किया जाता है इमरजेंसी टाइम में। आगे वाला है कि सर्पिल आकार सीढ़ी, सर्पिल आकार जो स्टेयर्स होती है उसके बारे में जानना कि जब कहीं भी किसी बिल्डिंग में आग लगती है तो अपन क्या करते हैं, या तो एस्केलेटर के द्वारा अपन एक्सकेलेटर जो होता है, जो अपनी लिफ्ट बोलते हैं, उसके द्वारा आते हैं। उसमें कब आते हैं, जब किसी भी इस जो बिल्डिंग है उसमें किसी प्रकार का खतरा नहीं है, और जब खतरा होता है तो उस समय उस लिफ्ट के द्वारा अपन क्या करते हैं, इमरजेंसी के समय आग लगती है तो वायरों के जलने की वजह से वहां पे इलेक्ट्रिक सप्लाई नहीं हो पाती, तो वो क्या होती है, लिफ्ट नहीं तो ऊपर जा पाती है और नहीं नीचे पाती। जो लोग होते हैं वो इमरजेंसी के टाइम में अगर उसमें चले भी जाते हैं तो फंस जाते हैं, और या उस बिल्डिंग में जो धुआं होता है वो धुआं भी लिफ्ट में चला जाता है और दम घुटने की वजह से मृत्यु हो जाती है। ऐसी घटनाओं से, ऐसी अव्यवस्थाओं से बचने के लिए अपन जब इमरजेंसी, जो इमरजेंसी टाइम आता है फायर का, जब किसी बिल्डिंग में फायर होती है तो बाहर निकलने के लिए अपन किसका प्रयोग करते हैं, सर्पिल आकार लेडर का। बड़ी मंजिलें, बहुमंजिलें जो बिल्डिंगें होती है, उस जो आपकी लिफ्ट है, लिफ्ट के बगल में एक सर्पिल आकार की लेडर बनी होती है जिसका केवल और केवल प्रयोग होता है, बिल्डिंग के पीछे वाले भाग में लगी होती है। इमरजेंसी होते होने पर जो लोग हर एक भवन में, हर एक मंजिल में उसका एग्जिट दिया गया होता है, पीछे इमरजेंसी एग्जिट दिया होता है, और वो एग्जिट उस लेडर पे, सर्पिल आकार लेडर पे खुलता है और लोग आसानी से इमरजेंसी होने पर, फायर होने पर, कोई भी ऐसी घटना होने पर वो लोग आसानी से क्या हो सकते हैं, सुरक्षित जगह पे जा सकते हैं। यही होती है सर्पिल आकार लेडर। ये आपको दिख रही है गोल आकार में जो लेडर बनी हुई है, यही होती है सर्पिल आकार लेडर। यह सीढ़ी चौरस सर्पिल आकार की होती है, की बनी हुई होती है, जिसका उपयोग ऊंची इमारतों की जो मंजिल होती है उस पर आने जाने के लिए किया जाता है। यह लेडर लिफ्ट के साथ साथ बनी हुई होती है, जो लिफ्ट होती है उसके साथ साथ में जो यह लेडर लिफ्ट के साथ साथ में बनी हुई होती है, बनी हुई होती है। किसी भी कारण वंश लिफ्ट में अगर कोई खराब हो जाए या लिफ्ट की खराब होने की दिशा में भवन की मंजिल पर पहुंचने के लिए इस गोल सीढ़ी का प्रयोग किया जाता है। किसी भी खराब स्थिति में, खराब समय में, यानी अब जो अपनी लिफ्ट होती है वो खराब अगर किसी स्थिति में हो जाती है तो इस लेडर के द्वारा भवन पे चढ़ा भी जाता है, ऊपर भी जाया जा सकता है अगर लिफ्ट खराब हो गई। अदरवाइज अगर फायर हो गई तो अपन उस भवन से नीचे भी इमरजेंसी जो एग्जिट है इससे के द्वारा बाहर भी निकले सकते हैं।
ठीक है ना। ये आपको साइडों में जो दिख रही है, एक एक आपको मंजिल पे एक गेट दिख रहा है, एग्जिट इमरजेंसी, और ये आपको लेडर आपको गोलाकार दिख रही है, उसको बोलते हैं सर्पिलाकार लेडर। ऊंची इमारतों में आग लगने के बाद लगने पर लिफ्ट में दम घुटने का भय रहता है, इसलिए ऐसी स्थिति में सामान्य लिफ्ट का उपयोग नहीं किया जाता। ऐसी स्थिति में सर्पिल आकार सीढ़ी का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे वाला आता है लिफ्ट। लिफ्ट का नाम सुनते ही सब जानते हैं कि किसी भी अनेक बिल्डिंग जो होती है, बहुमंजिली बिल्डिंग होती है, आसानी से नीचे से ऊपर जाने के लिए तुरंत कम समय में जाने के लिए अपन इलेक्ट्रिक जो लेडर होती है, इसका मतलब लिफ्ट का प्रयोग करते हैं। जैसे ही बटन अपन प्रेस करेंगे, सेंसर के द्वारा एक माध्यम होगा, अपने द्वारा एक्टिव होगा और जिस भवन में, जिस भवन की जिस मंजिल में जाना है उस मंजिल में अपने को जा, ले जा करके उतार देगी। वो कब उतारेगी? जब अपन क्या है, किसी भी प्रकार की कोई वहां ऐसी एक्टिविटी, ऐसी घटना नहीं घट रखी जिसकी वजह से उसमें नहीं चढ़ सकते। अगर वहां इमरजेंसी हो जाती है, कोई ऐसी घटना घट जाती है, फायर हो जाती है, बेसिकली मैं फायर का एग्जांपल ले लेता हूं, फायर हो जाती है, तब उस स्थिति में अपन लिफ्ट का प्रयोग नहीं करते, उस स्थिति में नहीं करते। बाकी अब जो लिफ्ट होती है वो भी एक निकास का मार्ग है। निकास यानी एक स्थान से ऊपर से नीचे, अगर ऊपर मंजिल में है तो नीचे आ सकते हैं, अगर फायर हो रखी है तब अपन लिफ्ट में नहीं चढ़ेंगे। लिफ्ट का प्रयोग बहुमंजिल इमारतों में नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे आने के लिए किया जाता है। इससे बहुमंजिल इमारतों में आवागमन क्या होता है, आसान होता है, सीधी सी बात है। परंतु आग लगने की स्थिति में ऊंची इमारतों में लिफ्ट में दम घुट जाता है, जिससे इससे ऊपर यह नीचे आने जाने में बाधा आ सकती है। निकास है एक वर्गीकरण, इसका जो भाग है क्लासिफिकेशन में आता है, पर जब आग लगती है तब इस लिफ्ट के द्वारा अपन अप डाउन नहीं हो सकते। लिफ्ट, इसलिए ऐसी स्थिति में लिफ्ट का प्रयोग नहीं किया जा सकता, सीढ़ियों का उपयोग किया जाता है। ऐसी स्थिति में सामान्य जो लेडर होती है उसका किया जाता है, या सर्पिलाकार जो लेडर होती है उसका उपयोग किया जाता है। इमरजेंसी एग्जिट जो होता है, फायर एग्जिट होता है, वहां से अपन बाहर निकल सकते हैं। एक्सेलेटर क्या होता है? एक्सेलेटर, एक्सेलेटर, एक्सेलेटर का मतलब होता है जो एक भवन की जो अपने मॉल होते हैं, शॉपिंग मॉल, वहां आपको एग्जांपल मिल जाएगा। नीचे वाले मंजिल से ऊपर वाले मंजिल में जाने के लिए एक्सेलेटर का अपन क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, करते हैं ना। ये अपने पैक नहीं होता, बंद बॉडी में नहीं होता, ये एक सीढ़ी होती है, इसमें चेन आपकी रिएक्शन, सॉरी चेन लगी होती है। चेन प्रक्रिया ऐसी होती है कि जैसे ही अपन इसमें सेंसर लगे होते हैं, पास में जाएंगे तो सेंसर के अकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगी और अपन एक जगह खड़े होंगे एक लेडर के एक भाग पे, और आसानी से अपने को आगे वाली मंजिल पे छोड़ देगी। यह स्वचालित सीढ़ियां होती है, जब भी सेंसर लगे होते हैं तो स्वचालित ऑटोमेटिकली चलती है, जिसका प्रयोग छोटी इमारतों या शॉपिंग मॉल में किया जाता है।
एक से दूसरी मंजिल पर जाने के लिए किया जाता है। बिल्डिंग में आग लगने की स्थिति में मुख्य द्वार बंद होने की स्थिति पर एक्सेलेटर से बाहर निकला जा सकता है। कई बार ये होता है कि मुख्य द्वार बंद होता है तो उस स्थिति में भी एक्सेलेटर के द्वारा बाहर निकला जा सकता है। तो ये भी आपका क्या है कि क्लासिफिकेशन है किसका, escape का, ठीक है। आगे वाला आता है पोर्टेबल लेडर। पोर्टेबल का मतलब होता है एक स्थान से दूसरे स्थान, और लेडर का मतलब सीढ़ी, यानी एक ऐसी लेडर जिसको आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सके उसे बोलते हैं पोर्टेबल लेडर। तो पोर्टेबल लेडर इस, किस प्रकार से escape का काम करती है कि जब किसी भवन में आग लगती है और भवन में आग लगती है तो एक जो अपनी स्थायी लेडर होती है, भवन में कंक्रीट की बनी हुई जो लेडर होती है, बिल्डिंग अपने भवन निर्माण का अपन चैप्टर पढ़ेंगे उसमें जो चीजें जानेंगे भी, उस भवन में जो अपनी कंक्रीट की बनी हुई जो लेडर होती है वो अत्यधिक टेम्परेचर की वजह से क्या हो जाती है, गर्म हो जाती है, अपन ऊपर से नीचे नहीं आ सकते। कहीं मेटल की बनी होती है तो बेसी, बेसिकली वैसे प्रयोग नहीं कर सकते। तो ऐसी स्थिति में उस भवन की जो अपनी खिड़कियां हैं उससे डायरेक्ट बाहर आना या किसी भी फायर फाइटर के द्वारा उस खिड़कियों में ये लेडर लगा करके वहां जो लोग हैं उनको उतारना, उनको बचाना, तो वो किन का प्रयोग करते हैं, लेडर का प्रयोग करते हैं। आवश्यकता अनुसार उसको बढ़ाया व घटाया जा सकता है। अनेक प्रकार की लेडर होती है आपकी, अनेक अलग अलग प्रकार की लेडर होती है आपकी, escape लेडर भी होती है, ठीक है, आपका एक्सटेंशन लेडर भी होती है, स्केल लेडर भी होती है, है ना, तो फर्स्ट फ्लोर लेडर भी होती है। तो ये सारे के सारे लेडर होते हैं, अलग अलग कार्य के अकॉर्डिंग प्रयोग में लेते हैं। एक ऐसी लेडर जिसके आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सके उसे बोलते हैं पोर्टेबल लेडर। और आग लगने की स्थिति में इस लेडर द्वारा आसानी से बाहर निकला जा सकता है। पोर्टेबल लेडर की बात कर रहे हैं साथियों, पोर्टेबल का नाम सुनते ही देख लेना, पोर्टेबल लेडर अर्थात आपातकालीन स्थिति में मुख्य द्वार बंद होने के कारण पोर्टेबल लेडर के द्वारा खिड़की से बाहर निकला जा सकता है। इसका साइज आवश्यकता अनुसार छोटा या बड़ा किया जा सकता है। तो ये था आपका क्लासिफिकेशन ऑफ escape. escape का नाम सुनते ही आपके डायग्राम दिमाग में हो जाना चाहिए कि जो किसी भी भवन होता है उससे बाहर निकलने के लिए जो निकास द्वार होता है उसके बारे में अध्ययन करना और किस प्रकार से अपन एक भवन से इमरजेंसी आपातकालीन स्थिति में कैसे बाहर निकल सकते हैं। अलग अलग इसको वर्गीकरण भी मैंने बता दिया, कौन कौन सा माध्यम होता है, किस किस साधनों का प्रयोग किया जाता है। आगे अपन पढ़ेंगे कि फायर होने पर किस प्रकार से उनको बचाया जा सकता है। और भी इसमें टॉपिक है, ये पहला पार्ट है और ये मैंने यूट्यूब पे इसलिए अपलोड किया ताकि आप मेरे से जुड़ो। इसी का दूसरा पार्ट मैंने डाला है मेरे ऐप में, आप बिल्कुल मेरा ऐप डाउनलोड कीजिए, SMG fire and safety institute Sikar, शानदार ऐप है, गजब का ऐप है, कंटेंट आपको शानदार मिलेगा। तैयारी करोगे तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करोगे तो देखो कुछ नहीं कह सकते। और बाकी किसी भी प्रकार का और कंटेंट कोई भी अपलोड जो भी माध्यम रहेगा, कोई भी अपडेट रहेगा तो वो हम आपको उपलब्ध करवाएंगे।
साथियों, वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, शेयर भी करना अपने साथियों से। कंप्लीटली फायर सेफ्टी से संबंधित जितने भी लेक्चर्स होते हैं वो सारे आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाए जाएंगे। कोई भी वैकेंसी कहीं किसी भी डिपार्टमेंट में अगर आ रही है तो भी आपको इस चैनल के माध्यम से वो सारी जानकारियां दी जाएगी जिसकी आपको ज़रूरत है। अगर आपने फायर सेफ्टी का कोर्स कर लिया है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं किया तो भी आप हमारे संस्थान से फायर सेफ्टी का कोर्स कर सकते हैं। रेगुलर क्लासें होती है, अच्छी हंड्रेड परसेंट एक एजुकेटेड ट्रेनर के द्वारा, एक्सपीरियंस ट्रेनर के द्वारा, क्वालिफाइड ट्रेनर के द्वारा आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। आफ्टर कोर्स के बाद में आपको एक अच्छी गाइडलाइन देके, अच्छे आपको अवेयर करके प्राइवेट कंपनियों में जॉब दिलवाई जाएगी ताकि आपका करियर बने, राष्ट्र की सेवा कर अपने समाज में अलग पहचान बनाने के लिए एकमात्र आपके लिए सहयोग रहेगा SMG fire and safety institute Sikar का। अगर आप करना चाह रहे हैं फायर एंड सेफ्टी का कोर्स तो आज ही जुड़िए eight seven four zero eight seven one seven two zero. अधिक जानकारी के लिए आज ही संपर्क कीजिए। धन्यवाद।